टीबी की जांच के लिए पैथोलॉजी लैब के कर्मचारी पर एक्सपायर डेट का इंजेक्शन लगाने का आरोप है। लैब संचालक के खिलाफ तहरीर दी गई है। महल लखनपुर के रहने वाले पंकज कुमार का कहना है कि 9 अगस्त को टीबी की जांच कराने के लिए नगला बूढ़ी स्थित पैथोलॉजी लैब पर गया था। टीबी जांच के लिए स्किन में इंजेक्शन लगाया जाता है। आरोप है कि कर्मचारी ने इंजेक्शन की एक डोज लगा दी, वह दूसरी डोज लगा रहा था, तभी उससे इंजेक्शन लेकर चेक किया गया। उस पर जनवरी 2022 की एक्सपायर डेट दर्ज थी।
इस दौरान पीड़ित पंकज कुमार ने बताया, नगला बूढ़ी तुलसी बाग केयर पैथ लैब के मालिक आयुष मधुर से इस मामले को लेकर शिकायत की तो वह भी आग बबूला हो गए और अपनी लैब की सफाई देने लगे। पीड़ित ने बताया, केयर पैथ लैब में बिना अनुभव के टेक्नीशियन इंजेक्शन लगाने वाले कर्मचारी को रखा गया है। सीएमओ कार्यालय में शिकायत करने गए, लेकिन वहां कोई नहीं मिला। सीएमओ डॉक्टर अरुण श्रीवास्तव ने कहा कि शिकायत मिलने पर जांच कराई जाएगी। पीड़ित पंकज कुमार ने अब इस पूरे प्रकरण को लेकर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अरुण कुमार श्रीवास्तव के यहां पर लिखित में शिकायत पत्र दिया है। अब उस पत्र पर सीएमओ आगरा ने जांच उपरांत उक्त लैब पर सील लगाने की कार्रवाई करने की बात कही है।
तो उसको देखा मैंने दिखाना जरा कौन सा इंजेक्शन है। देखा तो वो पता चला 2022 में ही वो एक्सपायर हो चुका है जनवरी के महीने में। तकरीबन आज डेढ़ से पौने दो साल के आसपास हो चुके हैं उस इंजेक्शन को डेट एक्सपायर हुए। तो इस इंजेक्शन को पहले जो लगा चुका है पहली वाली डोज में, उसी इंजेक्शन की जो तीन चार डोजें बनती हैं उस वाले एक से उसमें से तो दूसरी जब लगा रहा था तब मैंने उसको रोक लिया, पकड़ लिया। इसका मैंने फिर विरोध किया, दोबारा से सुभाष माथुर को कॉल किया। मैंने कहा भाई इस तरीके से तुम्हारा लड़का जो डेट एक्सपायर इंजेक्शन को लगा रहा है, ये ठीक नहीं है। तो वो वो भी हमसे उल्टा सीधा बोलने लगा और ये लड़का भी बोलने लगा इसका जो अरे उससे कुछ नहीं होता है और जे वो जे हमारा हाँ मैंने 112 पे डायल पे मैंने कॉल किया था तो वहाँ से पुलिस भी आई थी तो वहाँ हमको आश्वासन देते रहे कि हम कार्रवाई करेंगे कार्रवाई करेंगे, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई।
उससे कुछ नहीं होगा ये बोले। दो बार। दो बार।
मैंने दूसरे दिन तक का इंतजार करा, कुछ भी नहीं हो पाया। फिर मैंने दोबारा से फिर पुलिस बुलाई, फिर भी मेरे को कोई कार्रवाई नहीं हो पाई। तो फिर मैंने न्यू आगरा थाने में एक तहरीर भी दी है और उसके बाद मैं न्याय के लिए भटक ही रहा हूँ इधर। अब मेरे को क्या हो रहा है वो आ, क्या नाम है वो बार बार कॉल करवा करके इधर उधर से कॉल करवा रहा है, एक दो लोगों पे धमकी दे रहा है कि मैं ये करा दूंगा, मैं वो करा दूंगा, गाली गलौज कर रहा है, या तो तुम अपना ये बंद कर लो या तुम ऐसे सुभाष माथुर जो है, जो उसका जो ऑनर है वो बार बार धमकी दिलवा रहा है, प्रेशर बना रहा है कि ये मेरी जो है न्यूज़ को इधर उधर ना फैलाएं या कोई ऐसे भी मेरी खबर को इधर उधर ना करें।
धमकी दे रहा है। सुभाष माथुर। हाँ जी।
और पुलिस को शिकायत भी करी हमने तो अभी कोई कार्रवाई नहीं।
आगरा में ऐसे ही कई और भी पैथोलॉजी लैब है जो जनता की जान से खेल रहे हैं। प्रातः दर्पण न्यूज के लिए आगरा से संवाददाता ज्ञानेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।